हाय डियर, आप लोग कैसे हैं? चलिए आज के वीडियो में हम सब इन idioms एंड फ्रेज को याद करते हैं। जैसा कि आप लोग जानते हैं कि idioms एंड फ्रेज याद करना बहुत कॉम्प्लिकेटेड वर्क है, लेकिन डियर मैं आप लोगों को विश्वास दिलाता हूँ बहुत आराम से इन शब्दों को याद कर लेंगे, ठीक है। जैसा कि आप लोग देख रहे हैं सामने एम टी एस लगी हुई है और ये सब वर्ड्स अक्सर एस एस सी उठाता रहता है और आप लोग अगर ध्यान दे देंगे निश्चित रूप से सारे वर्ड्स बहुत आराम से याद हो जाएंगे। और मैं आप लोगों से बोला था कि हमेशा कुछ न कुछ वीडियो आप लोगों को प्रोवाइड करता रहूँगा। चलिए देखते हैं इस वीडियो में इन शब्दों को कैसे याद करते हैं। चलिए मेरे साथ आप नोट करेंगे। देखिए स्क्रैच वंस हेड का मतलब होता है डियर परेशान हो जाना। हमारे साथ लिखेंगे परेशान हो जाना, परेशान हो जाना, ठीक, परेशान हो जाना। अब सवाल ये उठता है डियर याद कैसे करेंगे? अब देखिए डियर इसमें क्या है, स्क्रैच, स्क्रैच माने होता है, स्पेलिंग थोड़ा सा एरर हो गया यहाँ पर, स्क्रैच में यहाँ टी सी एच बना लीजिएगा आप लोग, टी सी एच, ठीक है। तो स्क्रैच हो गया। आप लोग देखिए स्क्रैच माने खरोचना होता है, स्क्रैच का मतलब क्या होता है, खरोचना। वंस माने किसी के, हेड माने सर में, ठीक है। मान लीजिए किसी के सर में अगर जू पड़ गए हैं तो दिन भर स्क्रैच करेंगे, स्क्रैच माने खरोचेंगे अर्थात काटेंगे ना। वंस हेड, किसी के सर में जू अगर दिन भर स्क्रैच करेंगे, खरोचेंगे, तो अर्थात उसको क्या करेंगे, परेशानी तो करेंगे, आराम से याद हो जाएगा। तो हो जाएगी स्क्रैच वंस हेड अर्थात परेशान करना, राइट। नेक्स्ट वर्ड है कम आउट, माने होता है, लिख लेंगे प्रकट होना या प्रकाशित करना। यहां पर लिख लेंगे प्रकट होना या प्रकाशित, या प्रकाशित करना, प्रकाशित करना, ठीक। अब सवाल उठता है याद कैसे करेंगे डियर? देखिए इसमें आया है कम, क्या है कम ना, और इधर क्या है आउट। जब कोई चीज कम माने बाहर, कम माने आना, आउट माने बाहर, जब कोई चीज बाहर आ जाएगी तो अर्थात वो क्या हो जाएगा, प्रकट हो जाएगा। अर्थात सभी लोग कह सकते हैं कि यह क्या हो गया, प्रकाशित किया जा रहा है, प्रकाशित करना हो गया। इस तरीके से इसको याद कर लेंगे। नेक्स्ट वर्ड है आ, सफल होना, लिख लेंगे। नेक्स्ट वर्ड है डियर सफल होना, ठीक। इसको कैसे याद करेंगे, काम ऑफ। देखिए काम हो गया, वर्क से समझ लो, काम, काम ऑफ। आप लोग जानिए हम लोग पढ़ाई लिखाई वाला काम को ऑफ तब करेंगे या करते हैं जब हमारा काम पूरा हो जाता है, अर्थात हम उसमें सफल हो जाते हैं। अपनी नौकरी वोकरी मिल जाने के बाद पढ़ाई लिखाई सब क्या करते हैं, बंद कर देते हैं, अपने काम में लग जाते हैं। तो उस पढ़ाई लिखाई वाला जो काम है उसको ऑफ करने का मतलब जीवन में व्यक्ति क्या हुआ, सफल हो गया। इस तरीके से इसको याद करेंगे। नेक्स्ट वर्ड है कम फॉरवर्ड। कम फॉरवर्ड मतलब होता है सहायता के लिए आगे आना। हमारे साथ लिखेंगे डियर सहायता के लिए आगे आना। कम फॉरवर्ड का मतलब होता है सहायता के लिए आगे आना। अब सवाल ये उठता है कैसे याद करेंगे। अब देखिए डियर, इसमें आया है कम, कम माने आना, फॉरवर्ड माने आगे ना, कम माने आना, फॉरवर्ड माने आगे। आप लोग जानते होंगे जब कोई व्यक्ति किसी भी समस्या में आता है ना, तो कम माने आना, फॉरवर्ड, उसके सामने जो भी पहले आएगा अर्थात वही उसकी क्या करेगा, मदद करेगा। कोई समस्या में हूँ, कोई मेरे सामने, आप समस्या में है, कोई आपके सामने आया और आपका सहयोग कर दिया, अर्थात कम फॉरवर्ड आपके आगे आ गया, अर्थात वो आपका सहायता करने के लिए आगे आना। ठीक। चिकन आउट, चिकन आउट माने होता है, चिकन आउट माने एक तरह से जानते हैं आप लोग, डर कर पीछे हटना। लिख लेंगे हमारे साथ, डर या कर पीछे हटना। हम इसे डरपोक भी कह सकते हैं, जिसे टिमिड कहते हैं। ठीक है, अब देखिए याद कैसे करेंगे डियर। अब देखिए चिकन, चूजा जानते हैं, छोटे छोटे होते हैं ना, आउट, अगर बाहर निकलते रहते हैं कोई हा कर देता है या कोई चील वगैरह देख लेते हैं ना, ईगल वगैरह देख लेते हैं, तुरंत क्या होते हैं, अंदर भाग जाते हैं। तो चिकन आउट होते हैं, कुछ चीज देखते हैं डर के अंदर हो जाते हैं, अर्थात डर कर पीछे क्या कर जाते हैं, हट जाते हैं। तो चिकन आउट का मतलब हो जाएगा डर कर पीछे हटना या डरपोक होता है। नेक्स्ट वर्ड है डियर हेड ओवर हील्स। अब हेड ओवर हील्स का मतलब क्या हो जाता है डियर, अब इसके बारे में आप लोग लिखेंगे पूरी तरह से प्यार में डूब जाना। लिखेंगे पूरी तरह से प्यार, पूरी तरह से प्यार में डूब जाना, पूरी तरह से प्यार में डूब जाना, राइट। अब देखिए याद करना कितना आसान है डियर, पूरी तरह से प्यार में डूब जाना। अब देखिए एक लड़का ने कहा सर जब मैंने उसे हेड माने सर से लेकर सर के ऊपर से लेकर हिल्स, एड़ी होता है आप लोग जानते हैं, मतलब सर से लेकर पैर तक मैंने उसे देखा तो मैं उसके प्यार में पूरी तरह से क्या हो गया, डूब गया। कहते हैं हेड ओवर हील्स, इसका मतलब कह सकते हैं सर से लेकर उसके पैर तक जब मैं उस लड़की को देखा तो मैं उसके प्यार में पूरी तरह से डूब गया। ठीक है, आगे देखिए अंडर द गन, दबाव होना। अंडर द गन का मतलब क्या होता है, दबाव होना। हमारे साथ लिखेंगे यहां पर होगा दबाव होना, दबाव होना। ठीक, अब सवाल उठता है कैसे याद करेंगे, अंडर आया है, अंडर में नीचे द गन, मूवी में देखते होंगे ना, अंडर द गन आप लोग मूवी में देखते होंगे, जैसे आप लोग जिद्दी देखे होंगे ना, और उसमें जो आपका सनी देओल रहता है ना, जो डॉन रहता है उसके पीछे गन लगा देता है, या किसी मूवी में देखेंगे अंडर द गन, नीचे गन लगा देते हैं और कहते हैं भैया जैसे मैं बोलता हूँ जैसे मैं कहता हूँ उधर चल। तो अंडर द गन, जब नीचे गन लगा देंगे तो जैसे कहेंगे वैसे जाना पड़ेगा, अर्थात आपके ऊपर क्या पड़ा है, दबाव होना, दबाव होने के कारण तो आप ऐसा कर रहे हैं। चीक बाय जॉल, और चीक बाय जॉल का मतलब होता है बहुत नजदीक। हमारे साथ लिखेंगे बहुत नजदीक, बहुत नजदीक। अब सवाल याद कैसे करेंगे डियर, देखिए चिक माने क्या होता है, गाल होता है, बाई माने होता है करीब होता है, जॉल माने होता है जबड़ा। अब आप लोग कहते हैं जो गाल होता है और जबड़े होते हैं वो दोनों एक दूसरे क्या होते हैं, बहुत नजदीक होते हैं, ठीक है। ड्रेस टू किल का मतलब होता है, लिख लेंगे ड्रेस टू किल मतलब आकर्षित करने के लिए भड़कीले कपड़े पहनना। यहां पर लिखेंगे आकर्षित, आकर्षित, आकर्षित करने के लिए भड़कीले कपड़े पहनना, आकर्षित करने के लिए भड़कीले कपड़े पहनना, ठीक। अब देखिए ड्रेस, ड्रेस होता है टू किल, गांव की भाषा में हम लोग भी और अक्सर बोले जाते हैं, सोशल मीडिया पर देखते हैं, कहते हैं यार क्या तूने कपड़ा पहना भाई, ऐसा ड्रेस पहना है तो किसी की आज जान ले लेगा। ड्रेस टू किल का मतलब होता है किसी की जान ले लेना। कहते हैं यार तूने आज क्या पहना है, ऐसा कपड़ा पहना है कि लगता है तू किसी की आज क्या ले लेगा, जान ले लेगा। अर्थात आकर्षित करने के लिए भड़कीले कपड़े पहनना। अरे आकर्षित करने के लिए भड़कीले कपड़े पहनेंगे तभी तो कोई ऐसा बोलेगा यार तूने ऐसा कपड़ा पहना है किसी की आज क्या ले लेगा, जान ले लेगा। To throw a fit, to throw a fit माने आग बबूला हो जाना। लिखेंगे आग बबूला, आग बबूला हो जाना, आग बबूला हो जाना, आग बबूला हो जाना, आग बबूला हो जाना, ठीक। अब याद कैसे करेंगे, टू माने के लिए होता है, जानते हैं आप लोग, वर्ब पहले लगता है। थ्रो माने फेंक देना, अ फिट, किसी को उठा के एक फिट फेंक दोगे ना तो सामने वाला क्या हो जाएगा, आग बबूला हो जाएगा। देखिए थ्रो माने फेंकना, ए फिट, किसी को उठा के एक फिट फेंक दोगे सामने वाला क्या हो जाएगा, गुस्से में हो जाएगा, आग बबूला हो जाएगा। तो थ्रू हो जाएगा टू थ्रो अ फिट, मतलब आग बबूला हो जाना। Plough the sand, plough the sand का मतलब आप समझ रहे हैं बेकार की मेहनत करना। यहां पर लिखेंगे बेकार की मेहनत करना, बेकार, बेकार की मेहनत करना। याद कैसे करें? प्लाव माने आप लोग जानते हैं हल चलाना, जोतना होता है। द सैंड, सैंड्स माने बालू। अब बताओ अगर कोई बालू जोतेगा, उस जोताई से क्या लाभ होगा? एक घंटे बाद, दो घंटे बाद फिर वैसे हो जाएगा, तुरंत इधर जोतते जाओगे पीछे वैसा होता, बराबर होता चला जाएगा। तो बालू की जोताई करना अर्थात हम लोग कह सकते हैं कि बेकार की मेहनत करना, राइट। देखिए bend over the backwards, bend माने झुकना, over the backwards, bend over the backwards का मतलब हो जाएगा बहुत कठिन परिश्रम करना ना। यहाँ पर लिख लेंगे हमारे साथ, बहुत अधिक, बहुत अधिक कठिन, बहुत अधिक ना कठिन परिश्रम करना, ठीक है डियर। याद कैसे करेंगे देखिए, बेंड माने क्या होता है? झुकना, ओवर माने ऊपर, बैकवर्ड माने पीछे की तरफ, बहुत अधिक कठिन परिश्रम करना। आप बताओ अगर कोई कहे ऐसे पीछे की तरफ, बेंड माने झुको, पीछे की तरफ झुको, ऐसे झुकना ये कैसा काम है? बहुत अधिक कठिन परिश्रम होगा। ऐसा झुकना बड़ा कॉम्प्लिकेटेड काम है, क्योंकि ऐसा झुकना आसान है, आप लोग आराम से याद कर सकते हैं। Put the cart before the horse, put the cart before the horse, horse कैसे गलत या उल्टे क्रम में काम करना। यहां पर लिखेंगे हमारे साथ, गलत या उल्टे क्रम में, उल्टे क्रम में कार्य करना, गलत या उल्टे क्रम में कार्य करना, यहां लिख लेंगे, यहां लिख देंगे, ठीक रहेगा। तो क्या कहते हैं, गलत या उल्टे क्रम में कार्य करना। अब देखिए याद कैसे करें, पुट माने क्या होता है डियर, रखना, द कार्ट, कार्ट माने क्या होता है, बैलगाड़ी जानते हैं, बुला कार्ट समझ रहे हैं, गाड़ी, कार्ट, बिफोर माने के सामने, हॉर्स माने घोड़ा। अब आप देखिए पुट द कार्ट ना बिफोर द हॉर्स, अर्थात गलत या उल्टे क्रम में रखना। अब बताइए जो घोड़े होते हैं उनके पीछे कार्ट लगाया जाता है, जो गाड़ी होती है, बैलगाड़ी जैसे होता है, बैलगाड़ी का वगैरह जो भी सिस्टम होता है, तो आप लोग बताइए उसके पीछे लगाया जाता है, उसके पहले सामने लगाया जाता है। Put the cart before the horse. अब घोड़ा के सामने कोई ले जा कार्ट लगा दे, गाड़ी जो पीछे लगी रहती है घोड़े के या फिर बैल के, उसको अगर क्या कर दिया जाए, घोड़ा के सामने रख दिया जाए, तो देखने वाला क्या कहेगा, यार ये गलत लगा दिया, गलत लगा दिया, इसको घोड़े के पीछे लगाना चाहिए था, अर्थात कहा सकते हैं उल्टे क्रम में इसे करना। ठीक है, तो डियर हम, हमें उम्मीद है पूरा वर्ड मीनिंग याद हो गया होगा। चलिए इस, इसके साथ ये वीडियो यहीं समाप्त करते हैं। इसको देखिए डेफिनेटली आप लोग बहुत आराम से याद कर लेंगे, ये बहुत क्रूशियल है, बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर किसी प्रकार का कोई प्रॉब्लम आता है डेफिनेटली कंटेक्ट नंबर आता है, आप लोग कंसल्ट कर सकते हैं। और आपको वीडियो पसंद आया हो तो डेफिनेटली आप इसे लोग लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें। That's all for today.